ओम स्री गनी शायनम दोश्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोश्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 जन्वरी गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होने की संभवना अच्छी है इसलिए अपना प्रियास कर अच्छी सफलता प्राप्त होने में सफल आज आप हो सकते हैं आप एक सुल्जे हुए वक्ती हैं और हर किसी कार्रे को समय कैनुसार करने का पिरतन करते हैं इसलिए आपको काम्याबी अच्छी प्राप्त होने की संभावना आज पाई जाती है आज आपको किस्मत का सयोग मिल सकता है कामकाज में आप बहुत जल्दी आगे बढ़ सकते हैं एक्स्ट्रा इंकम भी आज हो सकती हैं अचानक फायदा होने के आज अनी को योग बन रहे हैं आपको किस्मत का साथ आज मिलने वाला है पैसो के कामकाज भी आप सुबा सुबा ही निम्टा ले निजी जीवन और आफिस दोनों मामलों में तनाव और दवाव खत्म होगा नए और दिल्चस्प लोगों के मिलने के आज योग बन रहे हैं जिहां दोस्तों आर्थिक लाब के आज आज आपके लिए अनी को योग हैं किसी महत पपूर्ण कार्रे की सार्थकता के लिए प्रतन सीर होगा कठिन परिश्चरम से रचनात्मक योजनाव को सार्थक करने में सफल रहेंगे पुराना अठका हुआ धन भी आज आपको वापस मिल सकता है परिवार के साथ आज आप समय विताएं मानसिक सुख और सांती आपको प्राप्ट होगी पुन के कार्रों के पीछे धन का आज व्या होगा इस्वर की आरादना आपके मन को सांती प्रदान करेगी आपका उत्तम प्रदसन आपके परते दिंदियों के लिए चोकां देने वाला रहेगा आपके कर्रे इस्थल पर आपको अपार सफलता हासिल होगी फिर चाहे वो पदुन्नती हो या मान सम्मान वेवसाय करने वाले जातक कुछ नया काम सुरूख कर सकते हैं जिहा दोस्तो आज आप अपना सर्वसेष्ट देने की कोशिस करें और जिसका पेढ़नाम आपको सकारात्मक रूप से मिलेगा किसी नई जगा घुमने जाने का अफसर मिलेगा जिस कारण आपकी उर्जा और उत्सा दोनों में ही व्रद्दी होगी परिवार के साथ किसी धर्मिक इस्थल पर भी आप आज जा सकते हैं जिहा दोस्तो समय आज आपके पक्ष में हैं प्रकरती आपको जोस और खुसी के माहुल का उपहार दे रही है इन उपलब्दियों का भरपूर आप उपियो करें परिवारिक सामाजे और उनकी देखवाल करने में आपका महत्पपूर योगदान रहेगा आज आपको कोई सुबसमाचार हवस्य मिलेगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके मन पर नकारात्मक विचारों का आकर्मन होने से मन में हतासा रहेगी एनेतिक और एप्रमानिक कार्रें विपत्ती में आज आपको डाल सकता है इसलिए संबब हो तो उससे दूर ही रहे कार्रे भार की आज अधिकता रहने से मानसिक ऐस रस्तता भी हो सकती है संतान की चिंता भी आज आपको रहेगी साथे साथ आपकी आमांदनी अच्छी रहेगी परंतो आमांदनी के साथ साथ आपके खर्चों में में विरद्धी होने की संभावना है ऐसे में आपको अपनी आमंदनी और खर्चों में टाल मेल बिठाने के लिए अपने खर्चों में कटोती करनी होगी साथि साथ यदि आप वेपार करते हैं तो आपके वेपार में मुनाफा होगा आप महेंगी वस्तूओं को खरीद सकते हैं परन्तु आपको अपने महेंगे सोक पर रोक लगानी होगी अन्यता आपके सामने आर्थिक संकट भी आ सकता है और दोस्तो साथ साथ जरूरत है बात चीत में गरीमा बनाए रखने की आपकी क्रोध में की गई बात किसी से मतबेद उत्पन कर सकती हैं और दूसरों से रखी गई उपेक्छा भी आपके स्वैम के लिए मायूसी पैदा करेंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपको बहुती धहरे से काम लेना होगा और प्रते कदम बहुती सोच समझ कर ही आगे बढ़ाना होगा तब ही आप एक शुक में दामपत्य जीवन का आनंद लेने में शक्षम होंगे जह दोस्तो साथ साथ जीवन साथी की भी आज तरक्की होगी लव लाइफ के मामलों में भी सितारों का आज आपको भरपूर साथ मिलेगा मानसिक दवाव के बावजू खुस रहने की आज आप कोसिस करेंगे जह दोस्तो जीवन साथी से संबंद में मदूरता आएगी जिससे खुस नुमा माहूल बना रहेगा लव मेरिज के छुक लोगों के लिए समय बहुती अच्छा है विवा के लिए निर्ने लेने का दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप आपका वयवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आप के लिए बहुती अच्छा रहेगा कारोबार आज अच्छा चलेगा और धनलाब की आज इस्तिती रहेगी लेकिन कारबार के अधिकता रहेगी और दिन भाग दौड में भीतेगा यदी आप नौकरी क बना रहे हैं तो उसमें आज आपको सफलता मिल सकती है और सवें के अनुसार आपको निवेस भी करना पड़ सकता है जो आपके लिए अवस्य ही लाबदाइक साबित होगा साथ साथ आज आपका नए लोगों से संपर्क बनेगा मनोरंजन के कई अवसर आपको मिलेंगे जिन से जीवन में खुसियां बढ़ेंगी परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत आप कर पाएंगे और उनका पूर्ण सयोग भी आपके साथ रहेगा विज्ञान एम तकनीकी से जुड़े जातकों को सफलता के लिए अधिक प्रियास करने होंगे काम्याबी के लिए जम कर मेहनत करने की आपको आवशक्ता होगी इस्टुडेंटों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज किसी तरह का वाइरल समस्या उत्पन होने की संभावना हो सकती हैं इसलिए अपने स्वास्थ के पिरती आज आपको विशेश रूप से ख्याल रखने की आवश रकता है आज आप अपने योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेशुपई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्रेहरी विश्नुजी को आप पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं इसके बाद आप जब कारें आवश्य ही सफल होगा और भगवान श्रीहरी विश्नुजी के आशिरवाद से आपके लिए सफल ताके नए-नए रास्ते खुलेंगे या दोस्तो जो भी आपके जीवन में परेशने चल रही हैं समस्त परेशनयों का अंत होगा और आपके समस्त कारें बहुत यासनी से बनते चले जैंगे दोस्तो भगवान श्री हरी विश्णों जी का शिर्वाद आपको प्राप्त हो सची दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्री हरी विश्णों वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद